हेलो किसान भाइयों, Malwa Kisan चैनल में आपका स्वागत है। किसान भाइयों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, यदि आप akarkara ki kheti पहली बार कर रहे हो तो अकरकरा का बीज अंकुरण किस तरीके से होता है, कितने दिन बाद ज़मीन से बाहर आता है, हम पूरी जानकारी को इस वीडियो में डिटेल से समझने वाले हैं। और किसान भाइयों, यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को उन सभी किसान भाइयों तक ज़रूर शेयर कीजिए जो akarkara ki kheti पहली बार कर रहे हैं। तो किसान भाइयों, अकरकरा का जो बीज अंकुरण है वो ज़मीन से बाहर आने में 8 से 12 दिन का समय लगता है। जब 8 से 12 दिन का समय हो जाता है तब अकरकरा का बीज अंकुरण ज़मीन से बाहर आता है तो ये दो पत्ती के रूप में आता है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे बहुत ही अच्छी तरीके से, इस तरीके से इनका अंकुरण होता है, 8 से 12 दिन का समय लेता है। किसान भाइयों, जब अकरकरा 15 से 20 दिन का हो जाता है तब इस तरीके से आपको दिखाई देता है ज़मीन के ऊपर। यानी कि किसान भाइयों, अकरकरा का जब बीज अंकुरण होता है तो दो पत्तियां रहती है। जब 15 से 20 दिन का हो जाता है तो इन दोनों पत्तियों के बीच में इस तरीके से तना आगे की ओर बढ़ता है और धीरे-धीरे बढ़ता जाता है। जैसे कि आप स्क्रीन पर बहुत ही अच्छी तरीके से देख पा रहे होंगे कि इन दो पत्तियों के बीच में तना आगे की ओर बढ़ रहा है। किसान भाइयों, अकरकरा की फसल जब 15 से 20 दिन की होती है तो आप देख पा रहे होंगे कि पूरे खेत में आपने जितने भी क्षेत्र में लगाया है अकरकरा, इस तरीके से आपका पूरा खेत दिखाई देने लगेगा। यानी किसान भाइयों, जब आप अकरकरा लगाते हो तो 8 से 12 दिन के अंदर आपको दो पत्ती के रूप में अकरकरा दिखाई देगा। फिर जब धीरे-धीरे आगे बढ़ता जाएगा समय अकरकरा के पौधे का, तब आपको दोनों पत्तियों के बीच में एक तना फूटन लेना शुरू दिखाई देगा। आप देख पा रहे होंगे कि धीरे-धीरे इस तरीके से आगे बढ़ता जाएगा पौधा और जब 15 से 20 दिन का हो जाएगा तो पूरे खेत में आपको एक जैसा, यानी कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, इस तरीके से दिखाई देने लगेगा। जब अकरकरा की फसल लगभग 25 दिन के आसपास हो जाएगी तो आपको अकरकरा का पौधा इस तरीके से दिखाई देने लगेगा। यानी कि जो दो पत्तियों के बीच में फूटन लेता है, जो तना आगे बढ़ता है, वो और भी बढ़ जाएगा और आपको पूरे खेत में इस तरीके से दिखाई देने लगेगा। लेकिन किसान भाइयों, जब अकरकरा लगभग 35 दिन के आसपास हो जाता है तो जो दो पत्तियों के बीच में जो तना फूटन लेता है तो वो चारों तरफ गोल साइज में फैलना शुरू हो जाता है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि लगभग 35 दिन के आसपास हो गया है तो आपको इस तरीके से दिखाई देने लगेगा पूरे खेत के अंदर। तो किसान भाइयों, मैं उम्मीद करता हूं कि मैंने आपको इस वीडियो में जो अकरकरा का बीज अंकुरण की जो जानकारी बताई है वो बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझ में आ रही होगी। किसान भाइयों, मैं आपको एक बार और बता देता हूँ, अकरकरा का जो बीज अंकुरण है वो 8 से 12 दिन का समय लगता है ज़मीन से बाहर आने में, और जब ये धीरे-धीरे बढ़ता जाता है उसी तरह इसका पौधा आगे की तरह बढ़ता रहता है और धीरे-धीरे चारों तरफ फैलता रहता है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि मैं आपको बहुत ही पास से बता रहा हूँ कि अकरकरा का जो पौधा है चारों तरफ फैल रहा है और आगे की तरफ बढ़ रहा है। तो किसान भाइयों, मैं उम्मीद करता हूं कि मैंने इस वीडियो में आपको जो जानकारी दी है बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। और किसान भाइयों, अकरकरा के और भी आगे के वीडियो में धीरे-धीरे अपलोड करता रहूँगा, जैसे कि इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ उसी तरह। और किसान भाइयों, आप इस चैनल पर पहली बार आए तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने सभी किसान भाइयों तक ज़रूर शेयर कीजिए। और किसान भाइयों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।